हेलो फैंज आज की बडियों मैं जानें के टाइपस ऑफ हाडवेर बेसिक ट्वाइबांस दोस्तो टाइपस ऑफ हाडवेर समझने से पहले समझना होगा वाट इस हार्वेर दोस्तों कंप्यूटर में जो भी फिजिकल कंपोनेंट्स होते हैं इसको हाडवेर कहते हैं फर इसको इसको आप देख भी सकते और टच भी कर सकते तो यह हाडवेर के फॉर्म में हैं दोस्तों नेस्ट तू टाइप ऑफ हाडवेर फाउंड इन कंप्यूटर फर्स्ट इंपूट सेकेंड आउट्पूट दोस्तों इंपूट क्या होते हैं चलिए देखते हैं इन डिटेल्स में तो इन पूर्स ना इसासी नावनिट्यवें इन में होतेयिंगा हैं द्वेक्सिड़ में आए कंप्यूटर में वह से भी input के अंदर आते हैं for example keyword keyword से वह दोस्तों कुछ type किये number इस बात monitor में जाके अंदर enter हुआ तो दोस्तों keyword जो है input device हो दिया इस तरह माउस, touch screens, touch pads, tablet, pane input devices, game controllers, cameras, microphones, video capture devices, scanners, optical readers, biometric devices, data collection devices, जैसे भी computer के अंदर data को accept कराता है और feed कराता है और तो इसलिए इसको input कहा ही है और तो next है output, an output device refers to data to be transmitted by the computer in a human friendly form, दोस्तों data को transmit human friendly form में किया जाता है for example sound being played through a speaker, जोस्तों speaker मतलब एक box होता है उसके अंदर से sound आता है, तो यहांपर sound जो है output device हो गिया इस तरह से monitor, the main output device of a computer monitor हो गिया, कुछ भी enter कर रहे है keyboard से तो monitor में दिखा रहा है, मतलब कि इसको instruction भी है, output, input के थुरू और वह बहुत जो दिखा रहा है output, इससी तरह से बहुत सार एक्जामपल है output का है, जैसे display devices, monitors, LCD, LED जो भी है वसलिए output के form में है, printers, ink jet, ink tank, laser, 3D, data projectors, HDMI, VGA, USB, जोस्तों, output के form में speakers, जोस्तों हम इने कुछ picture लगाने हैं जो कि आप समझ सकते हैं devices को, data collection devices, video capture devices, microphones, optical readers, biometric devices, इस भी devices का picture हैं जोस्तों, जोस्तों आज के लिए वीडियो चले है तो like करे चैनल को subscribe तरहे, thanks for watching